Hello student, my name is Raj Chhetri और मैं आप सभी लोगों को मेरे अपने चैनल INCEPTION COACHING INSTITUTE पे स्वागत करता हूं। आज हम लोग WB POLICE SI और Constables के PRACTICE SET का PART-3 कवर करने वाले हैं, जिसमें मैंने आप लोगों के लिए 25 मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस लिया है जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हो सकता है कि ये जो क्वेश्चंस मैंने यहाँ पर लिया है ये एज इट इज एग्जाम में पूछा जाए, ठीक है। तो आप लोग वीडियो को एंड तक देखिए, इससे क्या होगा कि आप लोगों को एक, एग्जाम में बहुत ही बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशंस को और देखते हैं आज के सेशंस का सबसे पहला question, question number 1। The ex officio chairman of the councils of state, अर्थात हम लोग से पूछा गया है कि जो राज्यसभा होता है, काउंसिल्स ऑफ स्टेट का मतलब होता है राज्यसभा, राज्यसभा का जो एक्स ऑफिशियो चेयरमैन कौन होता है ये हम लोग से पूछा गया है, ठीक है। Options president, vice president, speaker of the Lok Sabha and none of this. तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका vice president of India. Vice president of India को बोला जाता है ex officio chairman of the councils of state, अर्थात राज्यसभा, ठीक है। आप लोगों को याद रखना है कि जो वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है उनका इलेक्शंस किसके द्वारा होता है, members of both house of the parliament, अर्थात लोकसभा तथा राज्यसभा के मेंबर द्वारा इनका इलेक्शंस होता है, ठीक है, वाइस प्रेसिडेंट का, और इनको बोला जाता है ex officio chairman of the Rajya Sabha. बात क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2। वीडियो को पॉज कीजिए और क्वेश्चंस को खुद से सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। क्वेश्चन नंबर 2 को लिखा हुआ है क्या, a train 125 metre long passes a man running at a speed of 5 kilometre per hour in the same directions in which the train is going in 10 seconds. The speed of the train is. एक ट्रेन है जिसकी लंबाई है 125 मीटर, एक 125 मीटर लंबी ट्रेन किसी आदमी को जो कि 5 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से दौड़ रहा है, 5 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से दौड़ रहे किसी आदमी को क्रॉस करने के लिए ये ट्रेन लेती है 10 सेकेंड्स का समय। कितना? 10 सेकेंड का समय। और एक चीज़ यहाँ पर साफ-साफ बोल दिया गया है कि ट्रेन उसी डायरेक्शंस में चल रही है जिस डायरेक्शंस में ये आदमी दौड़ रहा है, यानी कि डायरेक्शंस क्या है दोनों का सेम है, ठीक है। तो हम लोग से पूछा गया है speed of the train, train ने इस आदमी को किस स्पीड से क्रॉस किया है। और एक चीज़ आप लोग को ध्यान में रखना है, जब कोई ट्रेन किसी प्लेटफॉर्म में खड़े आदमी को या किसी टेलीग्राफ पोस्ट को या किसी, अ, इलेक्ट्रिक पोस्ट को क्रॉस करती है तो ट्रेन कितना डिस्टेंस कवर करती है, ट्रेन डिस्टेंस कवर करती है अपने खुद के लेंथ के बराबर डिस्टेंस कवर करती है। बात आई समझ में? ये आप लोग को आना चाहिए, बेसिक कंसेप्ट है। बात आई समझ में? अब देखिए यहाँ पर क्या है कि दोनों का डायरेक्शंस क्या है, सेम है। तो हम लोग सबसे पहले यहाँ पर निकालने की कोशिश करेंगे रिलेटिव स्पीड, क्योंकि हम लोग को पता है कि जब दो चीज़ सेम डायरेक्शंस में जा रहा हो विथ डिफरेंट स्पीड तो दोनों के बीच में हम लोग रिलेटिव स्पीड निकालते हैं और रिलेटिव स्पीड से ही किसी डिस्टेंस को कवर किया जाता है। बात आई समझ में? तो मान लेते हैं कि जो ट्रेन है उसका स्पीड हम लोग मान लेते हैं एक्स किलोमीटर पर आवर। क्या मान लेते हैं? एक्स किलोमीटर पर आवर। बात है समझ में? X kilometre per hour is the speed of this train. ठीक, तो अब इन दोनों के बीच में ट्रेन और आदमी के बीच का जो रिलेटिव स्पीड होगा या नेट स्पीड होगा, क्योंकि डायरेक्शंस क्या है, सेम है, तो डायरेक्शन सेम होने पर स्पीड माइनस करना पड़ता है। बड़े वाले स्पीड से हम लोग छोटे वाले स्पीड को माइनस कर देंगे, तो रिलेटिव स्पीड दोनों के बीच में बनेगा x minus five kilometre per hour. ये रिलेटिव स्पीड होगा ट्रेन और आदमी का। ठीक है, अब जो डिस्टेंस कवर करेगा ट्रेन इस आदमी को क्रॉस करते समय, अब ट्रेन ने जब इस आदमी को क्रॉस किया तो कितना डिस्टेंस कवर किया, हम लोग को पता है कि डिस्टेंस बराबर होता है स्पीड इंटू टाइम, पता है ना ये स्पीड इंटू टाइम। तो चलिए देखते हैं डिस्टेंस कितना है। डिस्टेंस तो ट्रेन के लेंथ के बराबर कितना होगा, 125 मीटर। स्पीड कितना है, स्पीड है, रिलेटिव स्पीड कितना है, एक्स माइनस फाइव, क्योंकि जो अब डिस्टेंस कवर होगा वो रिलेटिव स्पीड से होगा। ठीक है, अब ये किलोमीटर पर आवर में और डिस्टेंस मीटर में हो तो हम लोग इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर देंगे, और मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग इसको मल्टीप्लाई करते हैं फाइव बाई एटीन से। अब इसको क्रॉस करने के लिए टाइम कितना लगा है, दस सेकंड्स का समय लगा है। टाइम कितना है, दस सेकंड्स। बात आई समझ में? चलिए अब इसको कैंसिल करते हैं। देखिए फाइव से ये फाइव वन जब फाइव, फाइव से ये ट्वेंटी फाइव टाइम्स आएगा, बात क्लियर। फाइव से ये टू टाइम, टू से फाइव से ये कितनी बार, फाइव बार, टू से ये कितनी बार, टू वन जो टू, टू नाइन जो एटीन। तो एक्स इधर में क्या बनेगा, देखिए नाइन इंटू फाइव ये बन जाएगा आपका फोर्टी फाइव is equal to यहाँ पर आएगा आपका एक्स माइनस फाइव। बात क्लियर है? चलिए अब इसको इधर ला, लाते हैं तो फोर्टी फाइव ये माइनस इधर आने पर प्लस हो जाएगा, तो फाइव इज इक्वल टू क्या होगा, एक्स। तो एक्स इज इक्वल टू हमारे पास में कितना आंसर आया, x is equal to fifty kilometre per hour, fifty kilometre per hour. ये क्या होगा, ये होगा आपका स्पीड। किसका स्पीड है ये, एक्स तो हम लोगों ने माना था एक्स किलोमीटर पर आवर, ये ट्रेन का स्पीड है। बात आई समझ में? अब देखिए मैंने यहाँ पर फाइव बाई नाइन एटीन से मल्टीप्लाई इसलिए किया है क्योंकि ये जो डिस्टेंस है ये किसमें, मीटर में, तो मैंने टाइम स्पीड को क्या कर दिया, मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर दिया फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करके। तो आंसर क्या होगा, speed of the train is fifty kilometre per hour. चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question, question number three. Video को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। सीरीज का क्वेश्चन से बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन से एग्जाम में पूछा जा सकता है। देखिए लिखा हुआ है क्या, two eight eighteen thirty two fifty, और हम लोग को बताना है कि नेक्स्ट नंबर इस सीरीज का क्या होने वाला है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इन दिए गए नंबरों के बीच का जो गैप है उसको चेक कर लेंगे। ठीक है, तो गैप देखिए दो और आठ के बीच में जो गैप है वो कितने का है, छः का गैप है। और आठ और एटीन के बीच में कितने का गैप है बताइए, आठ और अठारह के बीच में दस का गैप है। ठीक है, यहाँ पर देखिए कितने का है, चौदह का, यहाँ पर कितने का है, अठारह का। ठीक है, अब देखिए जो नेक्स्ट गैप आएगा वो कितने का आएगा, हम लोग को ये देखना है। ठीक है, तो ये six plus four ten, ten plus four fourteen, fourteen plus four eighteen, eighteen plus four क्या होगा, ट्वेंटी टू। इसका मतलब क्या होगा कि जो नेक्स्ट नंबर होगा तो नेक्स्ट नंबर के बीच और ये 50 के बीच में जो गैप रहेगा वो कितने का रहेगा, 22 का। तो हम लोग क्या करेंगे, 50 में 22 ऐड कर देंगे, तो जो नेक्स्ट नंबर होने वाला है वो इस सीरीज का क्या होने वाला है, 72। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका 72, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question, question number 4। What was the real name of Birbal. हम लोग को बताना है बीरबल का जो रियल नेम, वास्तविक नाम है वो क्या है, ठीक है। ऑप्शंस महेश दास, श्याम दास, भगवान दास, रामतनु पांडे। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका महेश दास। जो बीरबल है उनका वास्तविक नाम क्या था, महेश दास था। और इनका जन्म हुआ था आपका 1553 में, और वो था एक हिंदू एडवाइजर मुगल बादशाह अकबर के दरबार में, ठीक है। और इनको अकबर के द्वारा नियुक्त किया गया था एज ए पोइट और एज ए सिंगर के रूप में। बात आई समझ में। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question, question number 5। If salary of X is 20% more than the salary of Y, then how much percent is the salary of Y less than X। यदि X का जो सैलरी है वो 20% ज़्यादा है Y के कंपैरिजन में, तो हम लोग से पूछा गया है कि Y का जो सैलरी है वो X के कंपैरिजन में कितना परसेंट कम है। बात आई समझ में। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि सबसे पहले हम लोग इस 20% का फ्रैक्शंस वैल्यू निकाल लेते हैं कि 20% का फ्रैक्शंस वैल्यू क्या होता है, वन बाई फाइव। बात आई समझ में। अब देखिए जो 5 है ना, ये 5 होता है आपका 100%, याद रखना, और ये जो 1 है ये है आपका 20%, ठीक। अब दिया ये गया है कि x और y दो आदमी है, ठीक है, और x का जो सैलरी है वो कितना ज़्यादा है, 100% में 20% ज़्यादा है, क्योंकि x का सैलरी y के कंपैरिजन में 20% ज़्यादा है, ठीक है। तो x salary 20% more than y। तो मान लेते हैं कि जो y है उसका सैलरी है 5, तो x का सैलरी कितना होगा, देखिए y का सैलरी 100% मान लिया तो x का सैलरी 20% ज़्यादा है, यानी कि 5 में 1 ज़्यादा है, तो कितना होगा ये 6 होगा, ठीक है। तो हम लोग से पूछा गया है कि आप देखिए how much percent Y salary is less than X, Y का जो सैलरी है वो एक्स से कितना परसेंट कम है, बात आई समझ में। तो देखिए वाई का सैलरी तो कम है ना, यहाँ पर कितना कम है, कम तो है 1 यूनिट, ठीक है। अब किससे कम है, एक्स से कम है, अर्थात 6 से कम है। तो वाई का जो सैलरी है वो कितना कम है, वन बाई सिक्स कम है, किससे, एक्स से। बात आई समझ में। तो कितना परसेंट कम है बोलने से क्या होगा, ये वन बाई सिक्स का जो परसेंटेज वैल्यू होगा वो होगा आपका 16.66 परसेंटेज। बात क्लियर है ना, कितना होगा 16.66। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question, question number 6। Video को पॉज कीजिए, क्वेश्चंस को खुद से सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। 5 girls M N O P and Q are standing in a row. 5 लड़कियां हैं जो किसी रो पे खड़ी है। जो पी है वो राइट में है, किसके राइट में, P is on the right of Q, P Q के राइट में। N is on the left of Q, N left में क्यू के, बट राइट में है किसके, एम के, ठीक है। P is on the left of O, P O के लेफ्ट में, who is standing on the extreme right. हम लोग को बताना है कि कौन एक्सट्रीम राइट पर खड़ा है, ठीक है। तो देखिए ये सिटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन है, यहाँ पर आप लोग को आना चाहिए लेफ्ट और राइट का कॉम्बिनेशन। और जब भी सिटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन आप लोग को देखने को मिले एग्जाम में, याद रखना है लेफ्ट और राइट का कॉम्बिनेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। और लेफ्ट और राइट हम लोग कैसे करेंगे, यहाँ पर खुद को कंसिडर करना है, ठीक है। जो हमारा लेफ्ट होगा वो क्वेश्चन का लेफ्ट होगा, जो हमारा राइट होगा वो क्वेश्चन का राइट होगा। तो चलिए अब इसको बेस मानते हुए हम लोग इस क्वेश्चन को करेंगे। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है सेकेंड स्टेटमेंट में, P is on the right of Q. जो P है वो Q के राइट में, तो Q यहाँ पर होगा, तभी तो जाके Q का राइट क्या होगा, P होगा। बात आई समझ में। N is on the left of Q, जो N है वो Q के लेफ्ट में है, तो ऑब्वियसली N यहाँ पर हो सकता है क्योंकि Q के लेफ्ट में कौन है, N है। But is on the right of M, देखिए जो N है वो राइट में, किसके राइट में, M के राइट में। बात क्लियर। चलिए P is on the left of O, जो P है वो O के लेफ्ट में है। अब देखिए P का लेफ्ट तो Q है और जो P है वो लेफ्ट है किसका, O का, तो ऑब्वियसली जो O होगा वो P के राइट में होगा, होगा या नहीं होगा बताइए। तो हम लोग से पूछा गया है who is standing on the extreme right. अब देखिए एक्सट्रीम राइट पे कौन खड़ा है, ठीक है। तो मैंने क्या बोला कि राइट और लेफ्ट को हम लोग कैसे पहचानेंगे, जो हमारा राइट वो क्वेश्चन का राइट, जो हमारा लेफ्ट वो क्वेश्चन का लेफ्ट। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, ओ होगा। बात ये समझ में, एक्सट्रीम राइट में कौन है आपका, ओ। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question, question number 7। Newton's first law of motions is called. Newton का जो फर्स्ट लॉ ऑफ मोशंस है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, principles of relativity, principles of thermodynamic, causality principles या प्रिंसिपल्स ऑफ इनर्शिया, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, अर्थात प्रिंसिपल्स ऑफ इनर्शिया, ठीक है। तो देखिए फर्स्ट लॉ ऑफ मोशंस में क्या बोला जाता है, an object at rest will remain at rest unless a net force acts on it, ठीक है। कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है तो वो रेस्ट पे ही रहेगा जब तक इसमें कोई नेट फोर्स क्या नहीं होता, अप्लाई नहीं होता। ये न्यूटन का फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन है, ठीक है। और कोई चीज़ जो मोशंस में है वो तो वो मोशंस में ही रहेगा तब तक जब तक इसमें कोई नेट फोर्स क्या नहीं होता, अप्लाई नहीं होता। तो यहाँ पर दिखाया गया है देखिए। और एक चीज़ इसको हम लोग क्या बोलते हैं, गैलीलियोज लॉ ऑफ इनर्शिया भी बोलते हैं, ये भी आप लोग को याद रखना है। Newton's first law of motion is called Galileo's law of inertia. बात क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question, question number 8। Where is the headquarters of United Nations Education for Scientific and Cultural Organizations, अर्थात यूनेस्को का हेडक्वार्टर हम लोग को बताना है, ठीक है। Options New York, Geneva, Paris, Washington DC. तो आंसर क्या होगा, पेरिस, फ्रांस। बात आई समझ में, कहाँ पर है, फ्रांस में या पेरिस में। देखिए, और इसका जो गठन हुआ था वो आप लोग को याद रखना है, फॉर्मेशंस 1945 में पूछा जा सकता है, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, हेडक्वार्टर है आपका फ्रांस, पेरिस में। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question, question number 9। The ratio of the present age of Ram and Mohan is five is to six. 8 years hence this ratio becomes seven is to eight. Find the present age of Ram.
राम और मोहन के प्रेजेंट एज का रेशियो हम लोग को दिया है। राम और मोहन के प्रेजेंट एज का रेशियो है फाइव रेशियो सिक्स, ठीक है। तो और ये जो एज का रेशियो है ये आठ साल बाद में हो जाता है आपका सेवन रेशियो एट। तो हम लोग से पूछा गया है राम का प्रेजेंट एज। तो देखिए राम और मोहन के जो प्रेजेंट एज का रेशियो है फाइव इस टू सिक्स, आठ साल बाद में ये रेशियो क्या हो रहा है सेवन इस टू एट। तो देखना है हम लोग को कि ये राम का जो एज है वो यूनिट में कितना बढ़ा है, ठीक है। तो देखिए राम का एज पहले पाँच यूनिट था, अभी सात यूनिट है। मोहन का एज पहले छः यूनिट था, अभी आठ यूनिट है। तो देखिए दोनों में कितना कितना यूनिट बढ़ा है, तो दोनों में दो दो यूनिट बढ़ा है। तो हम लोग को ये पता लग गया कि यूनिट में तो दो बढ़ रहा है, ठीक है, यूनिट में कितना बढ़ रहा है दो, और यही ईयर्स में कितना बढ़ रहा है एट ईयर्स। ये मैंने आप लोगों को एज में पढ़ाया हुआ है, आप लोग देख लेना एज वाला वीडियो, तो आप लोग को समझ में आ जाएगा। देखिए टू फोर जा तो वन यूनिट बराबर कितना ईयर्स आ गया, वन यूनिट बराबर आया आपका फोर ईयर्स, ठीक है। तो हम लोग से पूछा गया है राम का एज, तो राम का एज फाइव यूनिट है, तो फाइव यूनिट का मतलब क्या होगा, five into four is equal to twenty years. Ram कितने साल का होगा, ट्वेंटी ईयर्स का। बात आई समझ में। चलिए आगे बढ़ते देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन, ठीक, okay. In an examinations 93% of the student passed and 259 failed, the total number of students was. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन से पूछा जा सकता है ये क्वेश्चन, ठीक है। ये किसी एग्जाम में 93% स्टूडेंट्स पास हुआ और नंबर ऑफ फेलर कितना है 259। तो हम लोग से पूछा गया है टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। आप लोग खुद बताइए कि स्टूडेंट्स टोटल कितना होता है 100%, ठीक है। टोटल स्टूडेंट्स मान लेते हैं 100% है, 100% में 93% तो पास हुआ, अब बताइए पास तो 93% दिया हुआ है, तो फेल कितना हुआ होगा, फेल हुआ होगा आपका सेवन परसेंटेज, क्योंकि ओवरऑल स्टूडेंट्स कितना होता है हंड्रेड परसेंट होता है, ठीक है। अब इसी सेवन परसेंटेज का जो वैल्यू दिया है क्वेश्चन ने वो किसके बराबर दिया है 259 स्टूडेंट्स के बराबर, ठीक। तो यहाँ से यदि मैं एक परसेंट की वैल्यू निकालूँ तो कितनी बार जाएगा बताइए, सेवन थ्री जा सेवन सेवन जा, ठीक है, थर्टी सेवन। तो वन परसेंट बराबर कितना आया, वन परसेंट आपका थर्टी सेवन स्टूडेंट्स के बराबर आया। लेकिन हम लोग को चाहिए hundred percent students, total number of students. दो जीरो यहाँ पर चिपका दूंगा, दो जीरो इधर में चिपका दूंगा, तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितना होगा थर्टी सेवन हंड्रेड स्टूडेंट्स होगा। बात आई समझ में। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन, ठीक है। During whose governor generalship Indian civil services was introduce. किस गवर्नर जनरल के समय में सिविल सर्विसेज यानी कि इंडियन सिविल सर्विसेज इंट्रोड्यूस हुआ था, ठीक है। Options Lord Dalhousie, Lord Curzon, Lord William Bentinck, Lord Cornwallis, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका लॉर्ड कॉर्नवालिस, और इनको बोला जाता है father of civil services in India. Bharat में सिविल सर्विसेज का इनको जनक भी बोला जाता है, ठीक है। तो याद रखना है। अब इनके शासनकाल में क्या क्या हुआ था, थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर हुआ था, ठीक है। कब हुआ था, सेवनटीन नाइनटी नाइनटीन टू में, और हुआ था treaty of Srirangapatnam in 1792 between Lord Cornwallis and Tipu Sultan, ये भी आप लोग को याद रखना है। और एक चीज़ आप लोग को याद रखना है, परमानेंट सेटलमेंट ऑफ बंगाल 1793, ठीक है, ये भी पूछा जाता है किसके द्वारा, लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा। बात आई समझ में? चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question, question number 12। Video को पॉज करना है और क्वेश्चंस को खुद से सॉल्व करने की कोशिश करना है। A money lender finds that due to fall in the annual rate of interest from 8% to 7.75%, his yearly income diminishes by rupees 61.50. His capital is. एक मनी लेंडर है जिसको ये लगता है कि जब उसका एनुअल रेट ऑफ इंटरेस्ट घट के 8% से 8% से 7.75% हो जाता है, 7.75% हो जाता है, तो उनका जो ईयरली इनकम है वो घट जाता है कितना, रुपीज़ 61.50, ठीक है। तो हम लोग को बताना है उनका कैपिटल। तो बताइए उनको पहले इंटरेस्ट कितना मिल रहा था, 8%, अभी कितना मिल रहा है, 7.75%। उनका इंटरेस्ट कितना परसेंटेज घटा, 0.25% घटा, घटा या नहीं घटा बताइए। अब ये किसके बराबर घटा, ये घटा है 61.5 रुपीज़ के बराबर। बात क्लियर? तो हम लोग से बताना है, हम लोग को बताना है कि उनका कैपिटल क्या था। बताइए समझ में। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से इसको सिंप्लीफाई करने की कोशिश करते हैं। देखिए जैसे ही मैं यहाँ से पॉइंट को, डेसिमल को हटाता हूँ तो ये 25 बाई हंड्रेड परसेंट होगा, होगा या नहीं होगा बताइए। और ये बन जाएगा आपका sixty one, six one five divided by hundred rupees, ठीक है। जीरो से जीरो कैंसिल। अब मैं यहाँ से ये करूँ सिंप्लीफाई, तो देखिए 25% इज इक्वल टू ये 10 को इधर लाया, मल्टीप्लाई कर दिया तो 6150 होगा, होगा या नहीं होगा बताइए, ये इतना रुपये हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग को चाहिए 100%, या अब देखिए 25% is equal to 6150 rupees, ठीक है ना। अब मैं क्या करूंगा, या तो मैं यहाँ से 1% का वैल्यू निकालूंगा या तो मैं इस दोनों तरफ 4 से मल्टीप्लाई कर दूंगा, ठीक है। अब 4 से मल्टीप्लाई मैंने क्यों किया, 4 से मल्टीप्लाई करते ही ये 100% हो जाएगा और 100% क्या होगा, कैपिटल। बात आई समझ में। तो 100% का वैल्यू चाहिए हम लोग को। देखिए मैंने 4 से दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दिया, four into zero zero, four five जो twenty, carry two, four one जो four and two six, four six twenty four, twenty four thousand six hundred rupees क्या हो जाएगा, उस आदमी का कैपिटल हो जाएगा। बात आई समझ में, 24,600। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question, question number 13। Letter series का क्वेश्चन है, इसको खुद से सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, वीडियो को पॉज करना है और खुद से कोशिश करना है सॉल्व करने की। पी क्यू टी टी, आप लोग को न्यूमेरिकल वैल्यू पता है तो फिर आप लोग इस क्वेश्चन को इजीली कर पाएंगे। देखिए यहाँ पर है, यदि मैं इसका न्यूमेरिकल कोड लिखूँ तो ये होता है आपका 8, ठीक है। यदि मैं यहाँ से इसका न्यूमेरिकल कोड लिखूँ तो ये होता है आपका 16, यहाँ से टी का न्यूमेरिकल कोड लिखूँ तो ये होता है आपका 20, एक्स का 24। तो साफ साफ दिख रहा है कि 16 प्लस 4 20, 20 प्लस 4 24। काश यहाँ पर क्या हो जाता है, 8 प्लस 4 क्या हो जाता, 12 हो जाता। तो ये 8 प्लस 4 12, 12 प्लस 4 16, 16 प्लस 4 20, 20 प्लस 4 क्या हो जाता, 24 हो जाता, ठीक है। तो देखिए अब हम लोग को चाहिए 12 का लेटर कोड, जो 12 का जो लेटर कोड होगा वो क्या होगा बताइए, किस नंबर का न्यूमेरिकल वैल्यू 12 होता है, किस लेटर का न्यूमेरिकल वैल्यू 12 होता है, तो हम लोग को पता है ये एल होगा। क्या होगा, एल। तो देखिए answer B, option number B और ऑप्शन नंबर डी तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर नेक्स्ट के का न्यूमेरिकल कोड होता है 11, ठीक है। अब ये होता है आपका 17 क्यू का, और टी का होता है 20 और ये होता है आपका 23। तो यहाँ पर साफ साफ दिख रहा है 17 एंड 3 20, 20 एंड 3 23। इसका मतलब हम लोग को चाहिए यहाँ पर 11 प्लस 3 14 चाहिए। अब किस लेटर का न्यूमेरिकल कोड 14 होता है, बस हम लोग को ये चेक करना है। तो वो होगा आपका एन, क्या होता है एन, ठीक है ना, एल एन, एल एन कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर ए। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। बात क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question, question number 14। Regur soil is most suitable for one of the following, ठीक है। जो रेगुर सोयल है जिसको हम लोग जानते हैं ब्लैक सोयल के नाम से, वो किसके लिए सुइटेबल होता है, किसकी खेती के लिए सुइटेबल होता है, ये होता है आपका कॉटन की खेती के लिए। बात आई समझ में। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question, question number 15। World health day is celebrated on. World health day हम लोग कब सेलिब्रेट करते हैं? Option third April, fourth April, fifth April, seventh April. तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा, होगा आपका सेवेंथ अप्रैल। वीडियो को पॉज करके आप लोग को खुद से कोशिश करना है क्वेश्चन को। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question, question number 16। At 30% discount the selling price of an article is rupees 1050 अर्थात 1050 rupees. What is the selling price if the discount is 15 percentage, ठीक है। किसी आर्टिकल में 30% डिस्काउंट देने पर उनको बेचा जाता है किसमें, 1050 में। देखिए हमेशा याद रखना जो मार्क प्राइस होता है वो 100% के बराबर होता है, होता है या नहीं होता है बताइए, 100%। अब देखिए डिस-, डिस्काउंट कितना दिया है, डिस्काउंट दिया है 30%, ठीक है ना। 30% डिस्काउंट दिया है तो बताइए सेल कितने में किया होगा, 70% में। अब 70% में सेल किया है, लेकिन यहाँ पर की, सेल कितने रुपए में किया है, 1050 रुपीज़ में, यानी कि 1050 रुपीज़ में सेल किया है। तो हम लोग बोल सकते हैं ना 70% इक्विवेलेंट है, बराबर है 1050 के। तो यहाँ से यदि मैं 1% की वैल्यू निकालना चाहूँ तो देखिए ये कितनी बार जाएगा, 15 टाइम्स, ठीक है। तो 1% किसके बराबर आया, 1% आया आपका 15 रुपीज़ के बराबर, क्लियर। यदि मैं 100% की बात करूँ तो 100% क्या होगा बताइए, ये तो दोनों तरफ मैंने 100 से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये 1500 रुपये हो जाएगा। ये होगा आपका आर्टिकल का मार्क प्राइस, ठीक है ना। अब देखिए इसको बेचा जा रहा है 15% डिस्काउंट में, ठीक है ना। यदि इसको हम लोग बेच दे 15% डिस्काउंट में तो बताइए आप लोग खुद कि 1500 में मैंने 15% डिस्काउंट दे दिया, ठीक है ना। तो मैंने इसको कितने में बेचा, इसको मैंने 85% में बेचा, ठीक है ना। 85% ऑफ किसका, 1500, क्योंकि मैंने 15% का डिस्काउंट दे दिया है, ठीक है। मैंने इसको कितने में बेचा, 85% ऑफ 1500। अब हम लोग को निकालना है 85% किसका, 1500 का। तो ये हम लोग आसानी से निकाल देंगे, देखिए कोई बड़ी बात नहीं, ये और ये कैंसिल, ये और ये कैंसिल। फिफ्टीन फाइव जो सेवेंटी फाइव कैरी सेवन, फिफ्टीन एट जो one twenty and seven, one twenty seven rupees, यानी कि one two seven five rupees is the selling price, ठीक है ना। बात आई समझ में, वन टू सेवन फाइव अर्थात ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, लेकिन आप लोग को खुद से करने की कोशिश करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17। वीडियो को पॉज कीजिए और क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। दिया हुआ है क्या, L S F W is to N T H X double is to P K W E, तो नेक्स्ट क्या होगा ये हम लोग को बताना है, ठीक है। सो सबसे पहले यदि आप लोग को न्यूमेरिकल कोड पता है तो बहुत बढ़िया है। L S F W is to क्या है, एन टी एच एक्स। मैं यहाँ पर देखिए न्यूमेरिकल कोड पता है ना आपको तो बहुत बढ़िया होगा, बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। एल का वैल्यू होता है ये 12, ठीक है। एस होता है आपका 19, एफ होता है आपका 6 और डब्ल्यू होता है आपका 23, लेकिन ये दिमाग में होना चाहिए आप लोगों को। नहीं 14 ये होगा आपका 20, ये होगा आपका 8, ये होगा आपका 24। बात क्लियर। चलिए अब देखिए इन दोनों के बीच का गैप देखिए तो यहाँ पर 2 का गैप है, या नहीं, यहाँ पर कितने का गैप है, 1 का गैप है, यहाँ पर 2 का गैप और यहाँ पर 1 का गैप। हम लोग को पता चल गया कि एक में 2 का गैप, दूसरे में 1 का गैप, तो पहले वाले में 2 का गैप है। देखिए पी का न्यूमेरिकल कोड होता है 16, पी बराबर 60, ये होता है आपका 16, तो यहाँ पर मैं एट सिक्सटीन में 2 जोड़ दूंगा तो कितना होगा 18, तो 18 क्या होगा आर, ठीक। नेक्स्ट अब के है यहाँ पर, के का न्यूमेरिकल कोड होता है 11, अब 11 में 1 ऐड करना है तो ये कितना हो जाएगा 12, 12 मतलब एल। बात क्लियर। चलिए अब हम लोग को देखना है आर एल, आर एल कहाँ पर है, यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर है, यहाँ पर है, यहाँ तीनों में है। चलिए नेक्स्ट देखिए, अब फिर हम लोग को 2 जोड़ना है, ठीक है। नेक्स्ट लेटर है हम लोग के पास में डब्ल्यू, डब्ल्यू का मतलब होता है 23, अब 23 में 2 जोड़ेंगे तो 25 होगा, और 25 क्या होता है आपका वाई होता है। न्यूमेरिकल कोड पता है तो बहुत जल्दी आप लोग इस टाइप के क्वेश्चंस को कर पाएंगे। बात क्लियर, 25, 25 is equal to Y. चलिए नेक्स्ट हम लोग के पास में ई, ई का न्यूमेरिकल कोड होता है आपका 5, और 5 में हम लोग को 1 ऐड करना है तो ये क्या हो जाएगा 6, यानी कि ये हो जाएगा आपका F, R L Y F, option number C इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। बात आई समझ में। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18। वीडियो को पॉज करना है और क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करने की कोशिश करना है, ठीक है। मिसिंग नंबर का क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया। देखिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग इस दो 24 और 24 को ऐड करेंगे तो ये क्या हो जाएगा आपका 48। अब नीचे वाले नंबर से हम लोग इसको भाग कर देंगे तो 4 से भाग करने पर ये कितनी बार जाएगा 12 टाइम्स। बात क्लियर। तो देखिए यहाँ पर 12 लिखा हुआ है। ठीक उसी प्रकार से 25 प्लस 20 क्या होगा, ये वाला 25 प्लस 20 ये हो जाएगा आपका 45। 45 को 9 से डिवाइड किया तो ये कितनी बार जाएगा 5 बार, और ये यहाँ पर लिखा हुआ है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर 50 और 10 को ऐड करेंगे तो ये कितना आएगा 60, और 60 को 3 से डिवाइड कर देंगे तो ये कितना आएगा 20। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा। क्लियर। ये भी WB POLICE में भी पूछा गया क्वेश्चन है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19।
In a class of 42 students, किसी क्लास में 42 स्टूडेंट्स है और महेश का जो रैंक है, Mahesh rank sixteen from the bottom. Mahesh का जो रैंक है वो कितना है, सिक्सटीन है, लेकिन नीचे से। हम लोग को पता करना है उसका रैंक टॉप से। तो मैंने उस दिन आप लोग को बताया था कि किसी भी रैंकिंग में क्या होता है कि total number of student find करने के लिए हम लोग टॉप प्लस बॉटम को ऐड करते हैं और इसमें क्या करना होता है, हम लोग को माइनस वन करना होता है, ठीक है, जब एक ही आदमी का पोजीशन हम लोग को टॉप और बॉटम से पता हो तो, ठीक है। तो यहाँ से क्या आ जाता है आपका टोटल आ जाता है। लेकिन हम लोग को क्या, हम लोग से क्या, हम लोग को क्या दिया गया है यहाँ पर, हम लोग को टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स दिया गया है। कितना है टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, 42 है, ठीक है ना। टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट 42 है और 42 में जो महेश है उनका रैंक है कितना, सिक्सटीन्थ। कहाँ से, बॉटम से। देखिए बॉटम वाला रैंक तो हम लोग को पता है कितना, 16। बात क्लियर, 16 है। लेकिन हम लोग को फाइंड करना है क्या, टॉप वाला रैंक। क्लियर। तो हम लोग कैसे फाइंड आउट करेंगे, देखिए अब इस वन को इधर लाएंगे तो ये हो जाएगा आपका top plus sixteen is equal to, ये वन इधर आने पर 43 हो जाएगा ना, माइनस है तो प्लस हो जाएगा 43, ठीक है। अब इस 16 को इधर लाएंगे तो ये हो जाएगा आपका 43 माइनस सिक्सटीन, तो बताइए ये कितना आएगा आपका 27। जो मोहन का जो मोहन नहीं महेश का जो रैंक है ना टॉप से, वो कितना होगा आपका 27, ठीक है ना। He is 27 from the top. बात आई समझ में। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20। इसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, एनालॉजी का क्वेश्चन से बहुत ही बढ़िया है। देखिए वीडियो को पॉज करना है और खुद से करने की कोशिश करना है। क्वेश्चन नंबर 20 को हम लोग को दिया क्या गया है, 50 और 65 के बीच का रिलेशन सबसे पहले हम लोग को फाइंड आउट करना है। फिर अब सेम टू सेम वही रिलेशन हम लोग को यहाँ पर देखना है 122 के साथ में, ठीक है ना, किसका रिलेशन फिट होगा यहाँ पर। चलिए अब देखिए इसमें, इसको ध्यान से देखना, इसको हम लोग इस प्रकार से लिख सकते हैं, सेवन का स्क्वायर कितना होता है 49 और 49 में 1 ऐड करने पर कितना होता है 50। बात आई समझ में। ठीक उसी प्रकार से 8 का स्क्वायर क्या होता है 64 और 64 में 1 ऐड करने पर क्या होगा 65। हम लोग को समझ में आ गया कि ये आपका 7 का स्क्वायर प्लस 1 और 8 का स्क्वायर प्लस 1। तो यहाँ पर देखना है कि 122 किसका स्क्वायर प्लस 1 होता है, 11 का स्क्वायर कितना होता है 121। आप लोग को 25 तक का स्क्वायर परफेक्ट आपके लिप्स में होना चाहिए ताकि आप लोग कैंसर को जल्दी कैलकुलेट कर पाए, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका 122 है या नहीं बताइए। तो बताइए अब 11 के बाद में कौन सा नंबर आता है 12। तो 12 का स्क्वायर कितना होगा 144, ठीक है। अब 144 में 1 ऐड करेंगे तो कितना होगा 145, जो कि इस क्वेश्चन का उत्तर होगा। बात आई समझ में। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21। वीडियो को पॉज करना है और क्वेश्चंस को खुद से सॉल्व करने की कोशिश करना है, ठीक है ना। चलिए चलिए आगे बढ़ते देखते हैं नेक्स्ट। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21, ठीक है। Who was called the iron man of India? Bharat का आयरन मैन किन्हें बोला जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल, दादा भाई नौरोजी, लाला लाजपत राय और लाला हरदयाल। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। सरदार वल्लभ भाई पटेल को बोला जाता है आयरन मैन ऑफ इंडिया और इनको बोला जाता है बिस्मार्क ऑफ इंडिया, भारत का बिस्मार्क बोला जाता है। क्यों? क्योंकि जिस प्रकार से जर्मनी के यूनिफिकेशन में, अ, बिस्मार्क ने अपना योगदान दिया था, ठीक उसी प्रकार से भारत को यूनिफाई करने में सरदार वल्लभ भाई पटेल ने अपना योगदान दिया था, इसीलिए इनको बोला जाता है बिस्मार्क ऑफ इंडिया। और क्योंकि इन्होंने भारत के यूनिफिकेशन में अपना योगदान दिया था, भारत के एकीकरण में अपना योगदान दिया था, इसीलिए थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को हम लोग मनाते हैं नेशनल यूनिटी डे। क्या मनाते हैं? नेशनल यूनिटी डे। आप लोग को याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग यहाँ से पढ़ लेना कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जो मैंने यहाँ पर दे दिया है, ठीक है। आप लोग को इसका पीडीएफ भी मिल जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question, question number 22। Three numbers are in the ratio two is to three is to four. तीन नंबर से जिनका रेशियो है two ratio three ratio four, बात क्लियर। और उनका एच सी एफ कितना है? 12 है। हम लोग से पूछा गया है L C M of the numbers, इनका एल सी एम बताना है, ठीक है। रेशियो है two ratio three ratio four. अब सबसे पहले मान लेते हैं कि जो नंबर है ना, नंबर हम लोग मान लेते हैं टू एक्स, थ्री एक्स और फोर एक्स के टर्म में। टू एक्स, थ्री एक्स और फोर एक्स मैंने मान लिया नंबर्स, ठीक है। अब इनका H C F, H C F कितना है बताइए। अब इन तीनों का मैं कॉमन देखूँ, एच सी एफ निकालो तो एच सी एफ साफ साफ दिख रहा है, क्या होगा? एक्स होगा, होगा या नहीं होगा बताइए। टू एक्स, थ्री एक्स और फोर एक्स में कॉमन क्या है? हाईएस्ट कॉमन फैक्टर हम लोग को निकालना है, तो कॉमन सब में दिख रहा है एक्स है। और इसी एक्स का जो वैल्यू है ना क्वेश्चन में कितना दिया है? 12, ठीक है। एच सी एफ कितना है? 12 है। तो बताइए एच सी एफ तो हम लोग को पता है, एच सी एफ हम लोग के पास में आया एक्स और क्वेश्चन के अनुसार ये 12 है, तो एक्स बराबर 12। तो बताइए एक नंबर 12 दूनी कितना होगा ये चौबीस, twelve into two twenty four, twelve three जो थर्टी सिक्स और ट्वेल्व फोर जो फोर्टी एट। अब हम लोग को निकालना है इसका एल सी एम। अब आप लोग एल सी एम तो बहुत प्रकार से निकाला जा सकता है, हम लोग को निकालना है किसका, मैं कॉमन एकदम सिंपल जिस प्रकार से आप लोग करते हैं उसी प्रकार से करके दिखा रहा हूँ। देखिए twelve thirty six, twenty four, thirty six and forty eight, इसको करके देखते हैं, ठीक है। बताइए किससे करूँ, ट्वेल्व से कर दूँ, ट्वेल्व टू जो ट्वेल्व थ्री जो ट्वेल्व फोर जो फोर्टी एट, ठीक है। अब सबको मल्टीप्लाई दोबारा एक बार करते देखिए, टू वन जो टू थ्री टू टू जी टू टू जो फोर, क्लियर। अब इसको करते देखिए सिंप्लीफाई, तो ट्वेल्व टू जो twenty four, twenty four into three seventy two, seventy two into two one forty four, कितना आएगा वन फोर्टी फोर। क्या होगा ये एल सी एम होगा। बात आई समझ में, कितना आया वन फोर्टी फोर। ये वन फोर्टी फोर ऐसा नंबर है जो लोएस्ट है, जो सबसे ट्वेल्व से फोर, ट्वेंटी फोर से, थर्टी सिक्स से, फोर्टी एट से, तीनों से डिवाइड होता है। बात आई समझ में, इसलिए ये क्या होगा, इसका एलसीएम होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question. Question number 23, lowest rate of photosynthesis takes place in. जो फोटोसिंथेसिस है, जो प्रकाश संश्लेषण है, वो सबसे कम किस लाइट पे होता है? Options blue light, orange light, green light और रेड लाइट। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका ग्रीन लाइट, ठीक है। जो फोटोसिंथेसिस अर्थात प्रकाश संश्लेषण से वो सबसे कम ग्रीन लाइट पर होता है। यदि सबसे मैक्सिमम की बात की जाए तो मैक्सिमम होता है आपका ब्लू कलर ऑफ लाइट पे, और इसके बाद में नेक्स्ट जो मैक्सिमम होता है वो होता है आपका रेड लाइट में, ठीक है ना। Red light is the next best for the photosynthesis and the colour that has the highest influence on photosynthesis thus is blue, ठीक है ना। किस पे होता है? ब्लू में होता है सबसे ज्यादा। बात आई समझ में। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24। वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। A and B can do a work in 12 days, B and C in 15 days, C and A in 20 days. In what time can A do it separately? A अकेले इस काम को कितने दिनों में करेगा? तो देखिए हम लोग को दिया क्या है कि ए और बी मिलके किसी काम को कर देता है 12 दिनों में, ठीक है। और यही काम बी और सी मिलके करे तो काम कितने दिनों में खत्म होता है? 15 दिनों में। और सी और ए मिलके इस काम को कितने दिनों में खत्म करता है? 20 दिनों में। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से लेंगे एलसीएम और निकाल देंगे हम लोग टोटल काम। टोटल काम कितना होगा? 60, ठीक है। यदि मैं ए और बी, ए बी, बी सी और ए सी का एक दिन का काम निकालूं, वन डे वर्क निकालूं, तो वन डे वर्क क्या होगा? टाइम एंड वर्क में मैंने आप लोग को पढ़ाया हुआ है, ठीक है। हम लोग क्या करेंगे, 12 से 60 को भाग करेंगे तो 5, 15 से 4, 20 से 3, तो ये हो जाएगा वन डे वर्क किसका, A plus B, B plus C और सी प्लस ए का। तो यहाँ से मुझको क्या मिला, यहाँ से मुझको मिला टू ए, टू बी और टू सी का एक दिन का काम, ठीक है ना। टू ए, टू बी और टू सी का एक दिन का काम। एक दिन में तीनों ने मिलके कितना काम किया है, टू ए, टू बी और टू सी ने, तो five plus four three three, five plus four nine, nine plus three कितना होगा ये ट्वेल्व काम, ठीक है ना। कितना काम किया है, ट्वेल्व काम। ये टू ए, टू बी और टू सी का एक दिन का काम है। बताइए एक ए, एक बी और एक सी का एक दिन का काम कितना होगा। जब दो ए, दो बी और दो सी एक दिन में बारह काम करता है तो एक दो से भाग कर देंगे, देखिए कितना आ जाएगा, ये छः काम आ जाएगा, ठीक है, छः काम। अब ए, बी और सी एक दिन में करता है छः काम और हम लोग को करवाना है कितना काम, साठ काम। तो ए, बी और सी मिलके इस काम को तो दस दिन में कर देंगे, लेकिन हम लोग को क्या फाइंड आउट करना है, ए अकेले का काम। देखिए हम लोग को फाइंड करना है ए अकेले का टाइम, ठीक है ना, ए अकेले का टाइम। तो पता ए का टाइम फाइंड करने के लिए हम लोग को क्या चाहिए, टोटल काम चाहिए, ठीक है। और ए का क्या चाहिए, एक दिन का काम चाहिए। ये तो मैंने टाइम एंड वर्क में आप लोग को पढ़ाया हुआ है, ठीक है। टोटल काम कितना है, टोटल काम तो साठ करना है। अब हम लोग को निकालना है ए का एक दिन का काम। ए का एक दिन का काम निकालने के लिए हम लोग को देखिए यहाँ से बी और सी को हटाना है, ठीक है। बी और सी एक दिन में कितना काम करता है, बी और सी एक दिन में करता है चार काम। कितना काम, चार काम, ठीक है। बी और सी एक दिन में करता है चार काम।
ए, बी और सी मिलके एक दिन में करता है छः काम। तो बताइए ए ने कितना काम किया होगा एक दिन में? दो काम। कितना काम? दो काम। तो दो से हम लोग इसको भाग कर देंगे तो ये कितना आएगा? तीस। तो ए अकेले इस काम को कितने दिनों में ख़त्म करेगा? तीस दिनों में ख़त्म करेगा। बात क्लियर है ना? चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25 और आज के सेशंस का अंतिम क्वेश्चन। ठीक, Akbar was succeeded by his son Salim who took the title of dash meaning conqueror of the world. ठीक है, अकबर के बाद में उनका बेटा सलीम मुगल बादशाह बना, जिन्होंने एक टाइटल लिया था जिसका मतलब क्या होता है? कंक्यूरर ऑफ द वर्ल्ड, अर्थात विश्व को जीतने वाला। तो बताना हम लोग को वो कौन था। ठीक है, उनका टाइटल क्या था? सलीम का जो टाइटल है उन्होंने कौन सा टाइटल अडॉप्ट किया था? ऑप्शन शाहजहां, उनको किस नाम से जाना जाता है? शाहजहां, जहांगीर, बादशाह और जहांपनाह। हम लोग को पता है कि अकबर को किसने सक्सीड किया था? अकबर के बाद में बनने वाला मुगल बादशाह था आपका जहांगीर। ठीक है ना, कौन था? जहांगीर। क्लियर, जहांगीर। आई बात समझ में? चलिए ठीक है, तो वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। और यदि आप लोग को वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ साथ में अपने दोस्तों के साथ में भी वीडियो को शेयर करना है। ठीक है ना, चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।